इस ऑडियो क्लिप में हम बात करने जा रहे हैं Katherine Esau की बायोग्राफी के बारे में। Katherine Esau Katherine Esau का जन्म 1898 में Ukraine में हुआ था। ईसाऊ ने रसिया एंड जर्मनी में एग्रीकल्चर पर स्टडी की तथा ईसाऊ 1931 में United States से डॉक्टरेट की उपाधि प्राप्त की। ईसाऊ ने अर्ली पब्लिकेशन में बताया कि कर्ली टॉप वायरस प्लांट में फूड कंडक्टिंग Phloem टिश्यू द्वारा फैलता है। डॉक्टर ईसाऊ की 1954 में पब्लिश्ड Plant Anatomy ने एक डायनेमिक तथा डेवलपमेंट अप्रोचेस को अपनाया, जिसकी सहायता से प्लांट स्ट्रक्चर के बारे में समझ बढ़ी तथा ईसाऊ ने पूरे विश्व में अत्यधिक प्रभाव छेड़ा, अर्थात डिसिप्लिन का रिवाइवल ला दिया। 1957 में ईसाऊ को नेशनल एकेडमी ऑफ साइंस के लिए चुना गया तथा ईसाऊ इस सम्मान को पाने वाली छठवीं सबसे पावरफुल वुमेन बनी। 1960 में ईसाऊ की anatomy of seed plant published हुई तथा इसे Webster of biology and encyclopedia के रूप में रेफर किया गया। ईसाऊ ने 1989 में यूएसए के प्रेसिडेंट जॉर्ज बुश द्वारा National Medal of Science भी प्राप्त किया। जब 1997 में ईसाऊ की मृत्यु, तब मसूरी बॉटनिकल गार्डन में एनाटॉमी एंड मॉर्फोलॉजी के डायरेक्टर पीटर रेबेन ने याद करते हुए कहा, ईसाऊ निन्यानवे वर्ष की उम्र तक प्लांट बायोलॉजी के फील्ड में एब्सोल्युटली डोमिनेंट बनी रही। आसान भाषा में बायोलॉजी की इस ऑडियो क्लिप को सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने और करवाने के लिए आप इस ऑडियो क्लिप।